हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
सो हमारी यूट्यूब फैमिली, कैसे आप सभी लोग? दोस्तों मेरा नाम है Devratn Agrawal और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया आप गलती कर रहे हो, मैं पहले ही बता दे रहा हूँ, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो गलती कर रहे हो, क्योंकि बहुत सारे वीडियो जो मैं डाल चुका हूँ वो आप मिस कर रहे हो और कमेंट यही कर रहे हो कि सर ये वीडियो डाल दो, ये वीडियो डाल दो, जबकि वो वीडियो ऑलरेडी डाला हुआ है। यही तो रीज़न है आपको अपना नोटिफिकेशन नहीं आते। आप सब्सक्राइब करोगे तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएंगे, पुराने वीडियो भी आपको दिखने लगेंगे, तो आपको ऐसे ऐसे वीडियो मिल जाएंगे जो आपके इंस्टिट्यूट में अगर आप गए होंगे तो सिखाया नहीं होगा या आपकी सोच से भी ऊपर होंगे। तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लो, क्योंकि ये वीडियो मैंने पार्ट टू बनाया है, इससे पहले आपने मेरा पार्ट वन देखा था और थैंक यू वेरी मच उसमें लाइक करने के लिए और कमेंट करने के लिए और उस वीडियो को अच्छे व्यू देने के लिए। ये पार्ट टू है, ये सोल्यूशन इसको एक्सप्लेन करने के लिए थ्योरिकल। दोस्तों मेरा ये मानना है किसी भी फ़ोन को आप अगर मैं आपके सामने बना दूं और आप उसको कितना ही देख लें, आप उसको कभी सीख नहीं पाएंगे जब तक कि मैं उसको थ्योरिकल उसको आपको समझाऊँ नहीं। कोशिश ये रहेगी कि थ्योरिकल मैं करूं और Practical आप करें, क्योंकि सीखने आप आए हो। तो अगर मैं बात करूं, ये आपकी हॉल, ये आपका सेंसर है, इसको हॉल सेंसर बोलते हैं। ये एक एलडीओ की तरह काम करता है, जैसे एलडीओ होता है ना। सो, दोस्तों अगर मैं बात करूं, ये आईसी, ये आपका हॉल सेंसर है, ये Samsung के फ़ोनों में लगा आता है, हमारे Xiaomi के फ़ोनों में भी लगा आता है, हमारे चाइना फ़ोनों में भी लगा आता है। तो ये सेंसर बेसिकली मैग्नेटिक सेंसर जैसा काम करता है। आइए इसके बारे में थोड़ा बात करते हैं, इसको कैसे बाईपास करेंगे, ये काम कैसे करता है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। दोस्तों ये है बाईपास सोल्यूशन पार्ट टू और ये एक मैग्नेटिक सेंसर के जैसे काम करता है। जैसे ही मैग्नेटिक इसके पास आता है, इस पर आउटपुट होना बंद हो जाता है और CPU को लगता है कि जब अगर ये आईसी से आउटपुट नहीं आ रहा है और तो CPU को लगता है कि भाई मुझे डिस्प्ले को अभी स्लीप मोड पर डाल देना चाहिए, क्योंकि उसको लगता है कि कवर लग चुका है। तो यही सारी चीज़ें बात करने के लिए मैं इस वीडियो को आपके लिए बनाया। सो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। दोस्तों यहाँ पे मैं बात करूँगा हॉल आईसी सेंसर्स बेसिकली एक एलडीओ की तरह दिखता है। एलडीओ की जैसे लैग, एलडीओ के जैसे बिल्कुल उसका साइज़ होता है और देखा जाए तो उतने ही लैग होते हैं जितने एक एलडीओ आईसी में होते हैं, लो ड्रॉप आउट आईसी। एक तरह से अगर मैं बात करूं, बहुत सारे <laughs> लोगों ने पता नहीं क्यों उस एलडीओ को अलग ही तरीके से बताया है, पर मेरे हिसाब से वो सही तरीका नहीं है और सही पढ़ाई भी नहीं है और वो एक तरह से मतलब भटका रहे हैं लोगों को, पर ठीक है, खैर मैं ये सब बातें नहीं करूँगा। दोस्तों इस एलडीओ में ना चार लैग होते हैं और इसको एंटी क्लॉकवाइज गिना जाता है। अगर मैं गिनने की बात करूँ तो ये इसके अगर पॉइंट की बात करूँ तो दोस्तों अगर मान लो ये इसका नोज कट पॉइंट है तो एक, दो, तीन और चार, इस तरीके से इसको गिना जाता है चार। इसको मैंने अपनी बुक में भी बताया है बहुत अच्छी तरीके से, और मैंने ऑलरेडी एक साल, डेढ़ साल, दो साल पहले मैंने अपनी बुक में इसका सोल्यूशन डाल दिया था। अगर आपको मेरी बुक परचेस करनी है तो नीचे लिंक दी हुई है, उसको परचेस कर लेना। बहुत सारे सोल्यूशंस उसमें बक लाइन, उसमें वी रेज, बहुत सारे सब कुछ उसमें बताया गया है। बहुत सारे आईसीयू के जी आर डाले गए। एटलीस्ट आपको एक पुश होगा। जितने रुपए की टी शर्ट खरीदते हो ना उतने रुपए की बुक है भाई मेरे। आप एक टी शर्ट को मत खरीदो, एक बुक को खरीद लो। मैं बोलता हूँ अगर दो रुपये का ज्ञान भी मिल गया तो बहुत है। हालांकि अब उस बुक में क्या है क्या नहीं है, मैं ये सारी चीज़ें अभी तो वीडियो में इंक्लोज नहीं करने वाला। बहुत एक वक्त आएगा बहुत जिसको मैं बहुत अच्छा एक वीडियो उस बुक पे बनाऊंगा ताकि आपको उस बुक से थोड़ा बहुत फ़ायदा मिले। दोस्तों उस बुक में टेस्टिंग के साथ में बहुत सारी चीज़ें हैं। क्या ये बुक के प्रमोशन का वीडियो नहीं है, ये प्रमो ये वीडियो है आपके नॉलेज के प्रमोशन का, जो मुझे आपके नॉलेज का प्रमोशन खोल कर देना है, है ना। सो, दोस्तों यहाँ पर ये आईसी है चार लेग की। आइए थोड़ा सा इसको डिस्क्लोज करें आपके सामने। आ, पहले जो लेग में आपको दिख रहा होगा वीडीडी। सो वीडीडी दोस्तों वोल्टेज होता है, जिसको हम वोल्टेज ड्रेन ड्रेन बोलते हैं अगर इलेक्ट्रॉनिक की भाषा में बात करें तो। और ये इनपुट वोल्टेज की सप्लाई के जैसे काम करता है, तो ये इसका इनपुट हो गया। दूसरा हो गया वीएसएस। टेक्निकली इसको हम ग्राउंड बोलते हैं। वीएसएस आपने देखा होगा एमओएलईडी की आईसीओ में भी आता है, उसमें भी वीएसएस की सप्लाई आपको दिखती है। सो वीएसएस मतलब ग्राउंड की, पर यहाँ पर ग्राउंड डायरेक्ट नहीं होता है, यहाँ पर एक कॉइल के थ्रू ग्राउंड किया गया है। तो ये कॉइल अगर नहीं लगी तो ये ग्राउंड नहीं होगा और ये आईसी काम नहीं करेगी, इसलिए इसका ग्राउंड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप इसको बाईपास भी कर सकते हो, कॉइल हटा के डायरेक्ट भी कर सकते हो तो भी ये चल जाएगा, क्योंकि ले देके ग्राउंड होता है। तीसरा होता है N C, N C that be not connected, इसका कोई भी आईसी में काम नहीं होता है ये, क्योंकि नॉट कनेक्टेड दी गई है। ले देके इन आउट, इन आउट और एक ग्राउंड। सो सिर्फ इतनी सप्लाई यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं यहाँ पर, आइए किस तरीके से वर्क करता है नोटिस कीजिएगा। सबसे पहले इनपुट पर एक वोल्टेज दिया जाता है 1.8, और ये वी रेज का वोल्टेज है और जो कि हमारे एलडीओ सेक्शन से आता है, और ये 1.8 वोल्टेज है जो कि चार्जर लगने के बाद आता है, मतलब ये वो वोल्टेज है जो कि वीसीसी क्यू में भी जाता होगा। सो बेसिकली वी रेज का वोल्टेज है, और यहाँ से एक कॉइल के थ्रू, क्योंकि यहाँ पर भी कॉइल लगाया गया है, और इसके थ्रू इसमें एंटर करता है। अब जैसे ही एंटर करता है ये क्या करता है, ये उसको स्विच करके यहाँ पर 1.8 वोल्टेज की सप्लाई को आउट करता है, और ये कवर रेट है जो कि आपके CPU के अंदर जाता है। तो बेसिकली ये जो cover rate, cover underscore I N T है, इंटरप्टेड सप्लाई, कवर इंटरप्टेड कहने का मतलब ये है कि CPU को लग रहा है कि कवर आया है तो अब वो इस सप्लाई को डिटेक्ट करेगा, और कवर इंटरप्टेड मतलब उसको लग रहा है कि कवर का इंटरप्शन चालू हो गया है। तो CPU वोल्टेज सेंस करता है। जब तक CPU को ये वोल्टेज मिलता रहेगा तो वो डिस्प्ले को वैसे ही चलाएगा जैसे आप चला रहे हो नॉर्मल। जैसे ही अगर उस पर वोल्टेज आना बंद हो जाएगा तो वो डिस्प्ले को चलाना बंद कर देगा, उसको लगेगा कवर इंटरप्ट हो चुका है। That mean कि आपके फ़ोन में आपने एक मैग्नेटिक कवर लगाया है, मतलब आपने डिस्प्ले को बंद किया है फ्लिप कवर से। सो दोस्तों प्रॉब्लम ये होती है कि वाटर डैमेज के दौरान, पानी जाने के दौरान ज़्यादातर ये आईसी डैमेज हो जाती है। हालांकि आईसी डैमेज होने का कोई ज़्यादा रीज़न होता नहीं है। 1.8 की ये सप्लाई जो ज़्यादातर इसके ये जो कैपेसिटर होता है ये शॉर्ट हो जाता है, आईसी ख़राब हो जाती है, सड़ जाती है, या पानी में जाने पर इस पर जीआर आना, इसका जो रेजिस्टेंस आना वो बंद हो जाता है। हुँ? तो ज़्यादातर लोग इस आईसी को निकालते हैं, वापस लगाते हैं। अगर आपको आईसी लगाना है तो इज़ वेरी गुड, बहुत अच्छा काम कर रहे हो, कंपनी जैसा काम कर रहे हो, तो आईसी को लगा के कस्टमर को दो ताकि ये मैग्नेटिक सेंसर वापस काम करने लगे। बट अगर अब मैं बात करूँगा, अगर आप आईसी को नहीं लगाना चाहते तो आप बाईपास कर सकते हो। तो आ, क्योंकि यहाँ पर वन पॉइंट एट का कंटिन्यू ऑन होने से ऑफ होने तक अगर आप इसको बना दो तो ये आईसी काम करना चालू कर देगी। तो जनरली जब भी, भी आपके पास में एक स्लीप मोड का एक प्रॉब्लम आए तो आप अपनी हॉल सेंसर आईसी को ढूंढना और उसके एक नंबर पे आप कोशिश करना कि आपको इतना वोल्टेज चार्जर लगाने पर आ जाए 1.8 वोल्टेज, राइट। और जब एक 1.8 वोल्टेज यहाँ पर अगर चार्जर लगाने पर आ जाएगा तो यही कोशिश करना कि ये वोल्टेज चार नंबर पे भी आ जाए। अगर चार पे नहीं आ रहा तो आप सीधे उठा के यहाँ पर यहाँ से इसको जंपर मार सकते हो, बट आईसी निकाल कर करना, क्योंकि हो सकता है आईसी लीकेज हो गई हो, आईसी शॉर्ट हो रही हो, जिस वजह से ये आपके आउटपुट ना निकाले। अब दोस्तों ये भी ज़रूरी है कि सिर्फ जंपर मारने से कुछ नहीं होगा, ये बात ध्यान रखना, इसलिए वीडियो बना रहा हूँ। ये जंपर मारने से कुछ नहीं होगा। यहाँ पर 1.8 जो आउटपुट है, यहाँ पर आपको जंपर तभी मारोगे, दिखाता हूँ, नोटिस करो दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट है ये एक्चुअली जंपर है ना चार नंबर पे इसलिए लगता है क्योंकि ये CPU से कनेक्टेड है। अगर मान लीजिए अगर मान लीजिए आपका जो CPU है, अगर मान लीजिए ये जो आपका CPU है, ठीक है, ये जो आपका, ये देखिए, ये जो आपका CPU है, ये CPU से इस सप्लाई को कनेक्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए चार नंबर पे आपको ना जीआर, मैं आज एक जीआर पे बहुत एक बहुत बेहतरीन एक वीडियो बनाने वाला हूँ जो कि एक दो दिन के अंदर ही आने वाला है, जिसको आप ज़रूर देखना, इसलिए कह रहा हूँ सब्सक्राइब कर लेना। सो मैं आ, अगर मैं बात करूँगा यहाँ पर आपको 300 से 800 के बीच में आपको जीआर देखने को मिलना चाहिए और ये जीआर CPU का होता है। अगर ये जीआर नहीं मिल रहा है इस आईसी को हटाने के बाद तो ये समझ लो कि CPU से ये लाइन टूट गई है। अगर आप यहाँ पे जंपर भी मार दोगे तो आपका काम नहीं होगा। आपको ये जंपर 1.8 वोल्टेज इस जीआर पर ही CPU के साथ में टच करने हैं। जब तक ये CPU के साथ टच नहीं करोगे ये आपका काम नहीं होगा। अगर ऐसी कंडीशन हुई तो आपको CPU को रिवॉल्व करना पड़ेगा और CPU के अंदर से पैड से ये एक आपको माइक्रो जंपर निकाल कर आपको यहाँ पर चार नंबर पे लगाकर या CPU के पैड से माइक्रो जंपर निकाल कर डायरेक्ट वहीं पर 1.8 वोल्टेज भी दे देंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। आइए चलते हैं अब यहाँ पर मैं बात करूँ, मैं आपको इसको डायग्राम में, स्कीमेटिक डायग्राम में और बता दूँ कि CPU पर आपको किधर से और कहाँ पर जंपर मारना पड़ सकता है। तो नोटिस करो दोस्तों, देखिए यहाँ पर हम बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पर ये जो हमने पहले आ, अगर हम जे सेवन की बात नहीं करेंगे, थोड़े लेटेस्ट फ़ोनों की बात करेंगे, तो आइए हम उसमें भी हॉल सेंसर ढूंढने की कोशिश करते हैं। जैसे कि मैंने बताया था इसको मैंने Part -2 में डालूंगा, तो ये मैंने आपके लिए Part -2 में ही लेकर आया है। आ, मैं आपको यहाँ पर जैसे मान लीजिए मैंने ए फिफ्टी का डायग्राम खोलता हूँ, नोटिस करना क्योंकि मैं एक लेटेस्ट फ़ोन पे ही करना चाहता हूँ और ए फिफ्टी एक अभी के चलन का फ़ोन है। सो ए फाइव जीरो फाइव मैं लेता हूँ यहाँ पर, ये देखिए, तो नोटिस करो यहाँ पर मैंने एक, एक, एक डायग्राम खोला हुआ है ए फिफ्टी का। अब मुझे इसके अंदर हॉल सेंसर ढूंढना है और यही चीज़ हॉल सेंसर ये चेक करना है कि वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तो बहुत ईजिली आप इसको चेक कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक करना और कुछ भी सवाल है कमेंट करना, और अगर आप पढ़ना आना चाहते हो तो आप प्लीज़ कॉल कीजिएगा, क्योंकि वैसे भी हमारे यहाँ सीटें हैं ज़्यादा, हमारे यहाँ जो सीट, सीट होती है दोस्तों बहुत ज़्यादा नहीं होती है, कम सीट में ही होती है, क्योंकि हम ज़्यादा लोगों को पढ़ाने में बिलीव नहीं करते हैं, क्योंकि तीस चालीस लोगों को आप रख लो और उसके बाद आप उनको कुछ दे नहीं पाओ तो ये तो बिजनेस हो जाता है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, अगर मुझे यहाँ पर ढूंढना है कि मेरे हॉल सेंसर आईसी कहाँ है, तो उसका ढूंढने का सबसे आसान तरीका, ईजी तरीका मैं आपको यहाँ बता दे रहा हूँ। तो आप यहाँ पर केवल हॉल भी लिखेंगे ना तो भी आपको आ जाएगा। देखिए हॉल, या आप हॉल की जगह कवर्ड लिखेंगे तो भी आ जाएगा। अब ध्यान दीजिएगा, मैं इसको जूम कर लेता हूँ और सीधा डाला यहाँ पर, ठीक है, और ये देखिए सीधा आएगा हॉल सेंसर। और या इसी अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर भी अगर मैं जूम कर लूँगा, ये देखो ये लगी हुई है। और अगर मैं आपको इसको आ, एक इसमें दिखाऊं पीसीबी में, तो नोटिस करो ये आपकी हॉल सेंसर आईसी लगी हुई है जो कि यहाँ पर है। तो ये ए फिफ्टी के हॉल सेंसर आईसी है। और जैसे कि मैंने बोला, अगर आपको कभी ऐसा हो कि इस तरह के फ़ोन आए और आपके स्लीप मोड वाला गेम जाए और आपको CPU क्यों, और आप देख रहे हो कि लोग CPU क्यों कर रहे हैं, यहाँ पर लोग CPU क्यों कर रहे हैं, रीज़न क्या है, क्योंकि दोस्तों मान लो ये नोज कट पॉइंट है तो एक दो तीन चार, यहाँ पर आईसी निकालने के बाद जीआर आना चाहिए और ये जीआर आपका CPU से आना चाहिए। और अगर ये जीआर आपका नहीं आया तो यहाँ पर आपको CPU को रिबॉल करना पड़ेगा। ध्यान रखिएगा, CPU का हो सकता है अंदर पैड ड्राई सोल्ड हो गया हो, तो ये रीज़न है। और जब तक यहाँ पे जीआर नहीं आएगा बिना आईसी के, तब तक आपका ये 1.8 वोल्टेज जो आप जंपर मारेंगे ये कभी भी Success नहीं होगा। इसलिए Success करना है, अगर इसलिए आपको Success करना है तो ये केबल आप किसके साथ कीजिएगा, CPU के जीआर के साथ, क्योंकि हमें CPU को ही 1.8 वोल्टेज देना है और ये CPU 1.8 वोल्टेज को सेंस करता है। और अगर वो 1.8 वोल्टेज को सेंस करेगा तो उसको लगेगा कोई भी कवर नहीं है, और अगर 1.8 वोल्टेज सेंस नहीं करेगा तो उसको लगेगा कि कोई कवर लगा हुआ है। सो कैसा लगा ये वीडियो जरूर बताइएगा, और वीडियो में आपको दी है बहुत सारी जानकारी। Thank you very much and all the best.
तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको सिर्फ फेसबुक में जाकर Asia Telecom सर्च करना है। Asia Telecom के ऑफिशियल पेज आप देख रहे हैं, तकरीबन एक लाख से ऊपर हमारे फॉलोअर्स हैं, एक लाख चार हज़ार के ऊपर हमारे फॉलोअर्स हैं। और अगर हम बात करें तो आप डेली यहाँ पर लाइव वीडियो देख सकते हैं। ये हमारे अभी का लाइव है जो अभी मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस वीडियो को, तो आप देख सकते हैं ये अभी का लाइव है, एक घंटे पहले का, ये देखिए दो घंटे पहले का, यहाँ पे नोटिस किए तीन घंटे पहले का, ये देखिए।
तो नमस्कार दोस्तों, मैं Asia Telecom से दुर्गेश और ये हमारी सॉफ्टवेयर की दूसरे दिन की क्लास चल रही है। तो कैसी लगी अभी तक की क्लास? समझ में आया? समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हर एक चीज आपको नोट डाउन।
तो आप यहाँ पर ये देखिए, ये हमारी हार्डवेयर की क्लास जिसमें क्लास पूरे होने के बाद एक स्टूडेंट से रिव्यू लिया गया है, नोटिस कीजिएगा।
Asia Telecom टीम की तरफ से और हमारे साथ है फातिमा मैडम। और मैं आपसे आज ये बताने वाला हूँ कि इनकी क्लास जो हुई है कल देव सर के साथ में डेट सेक्शन हुआ है और आज इनकी हाफ शॉर्ट और फुल शॉर्ट की क्लास चल रही थी। बोलिए, बदल चुका है नजरिया। तो अभी आप डीसी मशीन।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आप हमारे वीडियो लिस्ट में जाकर आप यहाँ पर बहुत सारे वीडियो हमारे देखिए, एक घंटे पहले, दो घंटे पहले, तीन घंटे पहले, पाँच घंटे पहले, छः घंटे पहले। दोस्तों हिंदुस्तान में ये पहला इंस्टीट्यूट है जो डेली में पूरे बारह घंटे में लगभग हर घंटे लाइव आता है। और अपने ये देखिए, ये सात घंटे पहले बैटरी आईडी, ये हमने वीडियो डाला था इससे पहले, और इसके पहले देखिए तो हज़ार हज़ार लोग हमारे को देखते हैं, मतलब लाखों लोगों को हमारे हमारे लोगों तो लाखों लोग हमारे इसको देखते हैं। तो यहाँ पर आप नोटिस कर सकते हैं, ये देखिए ये सारे जो वीडियो आप देख रहे हैं यहाँ पर, आप इस वीडियो को जाके ओपन कर सकते हैं। और ये पर्टिकुलर लाइव वीडियो है, कल के मेरे हार्डवेयर की क्लास में मैं भी लाइव आया था, तो मैं एक बार दिखा देता हूँ लाइव सेक्शन के।
नोट सेवन नोट सेवन प्रो का एचडीआर बता रहा हूँ। दीपक सर एचडीआर किसका चेक करेंगे? लैपटॉप का मेन आरएफ का। आप ध्यान दें, ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट लाइन बता रहा हूँ। ये हमारे को।
तो नोटिस कर रहे हैं आप, सो प्लीज़ जाइए और इसको जाके फॉलो कर दीजिए। और फॉलो करेंगे तो आप हमारे Asia Telecom के हर एक वीडियो से और हर एक दिन के लाइव से जोड़ पाएंगे, जिसमें आपको पता चलेगा कि Asia Telecom के पर्टिकुलर हर डे में कैसा पढ़ाया जाता है। और आपको हमारी बुक परचेस करनी है तो आप यहाँ पर गूगल में जाके Asia Telecom लिखिए खाली, और जब आप Asia Telecom लिखेंगे तो हमारी पहली वेबसाइट में आ जाएंगे asiatelecom.in। और आप देखिए यहाँ पर दो हमारी बुक दिख रही हैं, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप मेरी एडवांस लेवल में हार्डवेयर वॉल्यूम टू को, जिसको <coughs> तो मैं आपको रिकमेंड तो मैं आप तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा advance level mobile hardware volume two को, जिसको मैंने वॉल्यूम टू में आपको अपडेट वर्जन दिया है। इसको परचेस कीजिए, अभी इसमें ऑफर चल रहा है। बुक का कॉस्ट तीन हज़ार पाँच सौ है, पर अभी ये डेढ़ हज़ार में मिल रही है। आपको केवल कुछ नहीं करना है, आपको केवल इसको टिक करना है, वन टाइम इसको टच करना है और जैसे आप इसको टच करेंगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आपने पहले ऊपर वाले पर टिक कर देना है। अगर आप सॉफ्टवेयर खरीदना चाहते हैं तो वहाँ पे, पर वहाँ पे बेसिक फ्लैशिंग सॉफ्टवेयर है दोस्तों। और सो आपको यहाँ पर नेक्स्ट बढ़ाकर आपको इंपॉर्टेंट जानकारी भरकर आप यहाँ से बुक को डायरेक्ट परचेस कर सकते हैं। और आप हमारी बुक को हमें कॉल करके भी परचेस कर सकते हैं, जिसके लिए कॉल नंबर आप यहाँ पर स्किप कीजिएगा तो आपको यहाँ पर हमारी वेबसाइट में ऊपर देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर कॉन्टैक्ट में जा सकते हैं और हमारे कॉल और एड्रेस नंबर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो थैंक यू वेरी मच.